द्यान क्या है? द्यान का आर्थ है निर्विचार होना और जैसे जैसे हम निर्विचार होते जाते हैं वैसे वैसे हमारे अंदर समाधान उतरते जाते हैं विचारों के द्वारा ही समस्याएं है विचारों के द्वारा ही तनाओ है और विचारों के द्वारा ही भीत्री विक्षिप्तता है जैसे जैसे हमारे अंदर ध्यान उत्रेगा वैसे वैसे हमारे अंदर समाधी और समाधान के फूल खिल जाए जैसे ही ध्यान पून होगा पून होने का अर्थ क्या है जब हमारे अंदर पून शुन विराजमान हो जाएगा किसी प्रकार का कोई विचार नहीं होगा कोई आकांशा कोई तरंग नहीं होगी ना कोई मोक्ष की ना कोई स्वर्ग की ना वैकुंध की ना केवल्य की ना अम्रतपाप्ति की कोई इच्छा जब अंदर रही होगी हमारे अंदर की चेतनन्य की जो जील है वो जम निस्तरंग हो जाएगी तब हमारा ध्यान समाधी में परिबर्तित हो जाएगा ध्यान का आर्थ चिंतन नहीं है विचार करना नहीं है ध्यान का आर्थ तो सुन्य हो जाना है निर्विचार हो जाना है